नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल pol ka lol में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा वीडियो गांधी जी के ऊपर है। आज के इस वीडियो में हम गांधी जी के जीवन परिचय की बात करेंगे। इसमें हम गांधी जी के प्रारंभिक जीवन से लेके गांधी जी की शिक्षा, गांधी जी का विवाह, गांधी जी का मृत्यु तक की बात करेंगे तथा उनके विभिन्न आंदोलनों की भी चर्चा करेंगे। तो आइए टॉपिक की शुरुआत करते हैं। मेरा नाम है govind और आप देख रहे हैं pol ka lol। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ, दो हज़ार उन्नीस को गांधी जी की डेढ़ सौवीं जयंती मनाई जाएगी। इस उपलक्ष्य में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले के प्राचीर से 2 अक्टूबर को सभी देशवासियों से प्लास्टिक छोड़ने का आह्वान भी किया है। चलिए ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए हम गांधी जी के जीवन परिचय से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं गांधी जी का जन्म। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था और उनकी मृत्यु 3 जनवरी 1948 को। गांधी जी का पूरा नाम था श्री मोहनदास करमचंद गांधी। महात्मा गांधी जी के राष्ट्रीय पिता भी माना जाता था। उनका प्यार से बापू भी कह, कहते थे। पूरे भारतवर्ष में उन्हें सुपर फाइटर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि उन्होंने कई आंदोलन भी करे हैं। गांधी जी का जन्म स्थान और जन्मतिथि थी। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर, जैसा कि मैंने आपको बताया, अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। इनका जन्म स्थान था पोरबंदर, गुजरात में हुआ था। गांधी जी के पिता का नाम करमचंद गांधी, गांधी जी के माता का नाम पुतलीबाई और गांधी जी की पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी और गांधी जी की राष्ट्रीयता भारतीय थी। जैसे कई व्यक्ति कहते हैं कि गांधी जी विदेशी थे, लेकिन उनकी राष्ट्रीयता भारतीय की थी, क्योंकि उनका जन्म पोरबंदर गुजरात में हुआ था और उनकी शिक्षा प्राप्ति Alfred high school Rajkot inner university college of London में हुई थी। गांधी जी की मृत्यु 30 जनवरी 1948 में रात के समय बिरला भवन नई दिल्ली में हत्या कर दी गई थी नथुराम गोडसे के द्वारा। गांधी जी की अब हम प्रारंभिक जीवन की बात करेंगे। मोहनदास करमचंद गांधी जी का जन्म पश्चिमी भारत में गुजरात में एक तटीय पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। उनके पिता करमचंद गांधी कट्टर हिंदू एवं ब्रिटिश सरकार के अधीन गुजरात के कटियावाड़ा का छोटी रियासत के पोरबंदर यानी प्रधानमंत्री जिसे हम दीवान कहते थे। बाद में उनके पिताजी सनातन धर्म के परसारी जाति से संबंध रखते थे। गुजराती भाषा में परसारी का मतलब गांधी ही होता है। अंग्रेजी में परफ्यूमर कहा जाता है। उनकी माता का नाम पुतलीबाई था और वे परनामी वैश्य समुदाय की थी। यहाँ उनकी चौथी पत्नी थी और उनकी माता पहले से ही पूजा पाठ में रहती थी।
जिसके प्रभाव उन पर भी पड़ा और गांधी जी हमेशा कमज़ोर ताकत की भावना को जागृत करते रहते थे। हम गांधी जी की शिक्षा की बात करते हैं। बॉम्बे यूनिवर्सिटी से मैट्रिक अठारह सौ सतासी ईस्वी में पास किया उन्होंने और उसके आगे की शिक्षा भावनगर भावना नगर समलदास स्कूल से ग्रहण की। दोनों ही परीक्षाओं में वह औसत छात्र रहे। उनका परिवार उन्हें विस्तार से बनाना, उन्हें एक मजिस्ट्रेट बनाना चाहता था। चार सितंबर अठारह सौ अट्ठासी को गांधी जी बैरिस्टर की शिक्षा के लिए लंदन गए, जहाँ उन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन में दाखिला लिया। गांधी जी ने लंदन में शाकाहारी नियम को बनाए रखा, जिस रवैये ने गांधी जी को व्यक्तित्व को लंदन में एक अलग छवि दिया। वकालत का आरंभ इंग्लैंड और वेल्स एसोसिएशन द्वारा बुलाए जाने पर गांधी जी वापस बम्बई लौटे और यहाँ उन्होंने अपनी वकालत शुरुआत की। बम्बई में गांधी जी को सफलता नहीं मिली, जिसके कारण गांधी जी को अंशकालिक शिक्षा पद पर काम करने के लिए अपनी अर्जी दाखिल की, किंतु वह भी वो अस्वीकार हो गई। जीविका के लिए गांधी जी को मुकदमे अजस्य लिखने का काम आरंभ करना पड़ा, लेकिन कुछ कारणवश उन्हें काम यह छोड़ना पड़ा। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गांधी जी एक वर्ष के करार पर दक्षिण अफ्रीका गए। दक्षिण अफ्रीका में ब्रिटिश सरकार की फार्म नेटर में यहाँ वकालत करार हुआ था। अब हम बात करेंगे गांधी जी का विवाह। सन अठारह सौ तिरासी में उनका विवाह कस्तूरबा मरवाजी से हुआ। उस समय गांधी जी की उम्र केवल साढ़े तेरह ईयर्स और कस्तूरबा जी की चौदह वर्ष की आयु थी। गांधी जी गांधी जी कस्तूरबा जी को बा कहकर बुलाते थे। यह बाल विवाह उनके माता पिता ने तय किया था। गांधी जी और कस्तूरबा जी की उम्र कम थी और उस समय बाल किशोरी दुल्हन को अपने माता पिता के घर रहने का नियम था। अठारह सौ पचासी में गांधी जी के पिता करमचंद गांधी की मृत्यु हो गई। महात्मा गांधी और कस्तूरबा गांधी के चार चार पुत्र हुए। हरिलाल गांधी अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में, मनीलाल गांधी अठारह सौ बानवे में और रामदास गांधी अठारह सौ संतानवे में और देवदास गांधी उन्नीस सौ में। ये चार उनके पुत्र थे। अब हम बात करेंगे विदेश में शिक्षा व वकालत। चार सितंबर अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी को गांधी जी यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में कानून की शिक्षा ग्रहण करने व बैरिस्टर बनने के लिए इंग्लैंड चले गए, जैसा कि अभी हमने आगे जाना था। गांधी जी ने सिख और अपनी माता को दिए वचन को भी काफ़ी सक्षम रूप से निभाया, जिसमें मांस मदिरा का सेवन ना करना था। गांधी जी ने वहाँ के सभी रीति रिवाज को अपनाया था।
उनकी माता ने उनको काफ़ी लगाव था। उनकी माता की कही बात बहुत वह अमल करते थे। उन्होंने शाकाहारी समाज की सदस्यता अपनाई। इस कार्यकारी समिति के लिए उनका चयन भी हो गया, जहाँ उन्होंने एक स्थानीय अध्ययन की नींव रखी। बाद में उन्होंने संस्थाएँ भी गठित की। तभी उनकी मुलाकात कुछ शाकाहारी लोगों से हुई, जो थियोसोफिकल सोसाइटी के सदस्य थे। अब हम बात करेंगे थियोसोफिकल सोसाइटी क्या थी। इसकी स्थापना 1875 ईस्वी में स्थापना हुई थी। इन्हीं लोगों के विशेष रूप से कहे जाने पर गांधी जी ने श्रीमद् भागवत गीता पढ़ा और जाना भी था। इस सोसाइटी का लक्ष्य था विश्व बहुत को प्रबल करने के लिए बनाई गई थी और बौद्ध धर्म एवं सनातन धर्म साहित्य अध्ययन के लिए समर्पित किया गया था। इंग्लैंड और वेल्स एसोसिएशन को वापस बुलावे हुए भारत लौटे, लेकिन मुंबई में वकालत करने में उन्हें कोई खास सफलता नहीं मिली। अब हम बात करेंगे महात्मा गांधी जी की दक्षिण अफ्रीका यात्रा। दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी भारतीय में हो रहे भेदभाव का सामना करना पड़ा। उनके साथ जो भेदभाव हुआ वो ये कि प्रथम श्रेणी के कोच की वैलिड टिकट होने के बाद भी उन्हें तीसरी श्रेणी में भी बैठने से मना कर दिया गया तथा उन्हें चलती ट्रेन से निकाल दिया गया। अफ्रीका के कई होटलों को उनके लिए बंद कर दिया गया। इसमें एक घटना और थी जिसमें एक न्यायाधीश ने उन्हें अपनी पगड़ी उतारने के लिए भी कहा था। उन्होंने इस यात्रा के दौरान उनको कई बेइज्जती का सामना करना पड़ा। दक्षिण में हो रहे अन्याय गांधी जी के दिल और दिमाग पर आ गया और जिसके कारण आगे का जीवन गांधी जी ने भारतीयों के साथ हो रहे अन्याय के खिलाफ उठाए। और 1915 जी गा, में गांधी जी भारत वापस आए और उन्होंने सबसे पहला आंदोलन की शुरुआत की, जो कि चंपारण आंदोलन के नाम से जाना जाता है, जो कि 19 अप्रैल 1917 को शुरुआत की गई थी। यह आंदोलन किसानों के पर हो रहे अत्याचारों के ऊपर था। दूसरा आंदोलन खिलाफत आंदोलन था, जो कि सन 1919 में शुरुआत की गई थी इसकी। तीसरा आंदोलन 1920 में असहयोग आंदोलन था। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन। सारे आंदोलन के ऊपर मैं एक एक करके वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आपको विस्तार से समझ में आएगा, क्योंकि अगर मैं इसमें ये वीडियो कनेक्ट करता हूँ तो वो काफ़ी ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। 30 जनवरी 1948 को गांधी जी अपने बिरला भवन चहलकदमी कर रहे थे और उनको गोली मार दी गई थी। गांधी जी के हत्यारे का नाम नथुराम गोडसे था। ये राष्ट्रवादी थे जिनके कट्टरपंथी हिंदू महासभा के साथ संबंध थे, जिसने गांधी जी को पाकिस्तान को भुगतान करने के मुद्दे पर भारत कमज़ोर बनाने के लिए दोषी करार दिया था। गोडसे और उनके साथ षड्यंत्रकारी नारायण आप्टे को केस चलकर जेल भेजा कर सजा दी गई थी। उन्हें 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को फांसी भी दी गई थी। राजघाट जो कि नई दिल्ली में स्थित है, वो यहाँ पर गांधी जी के स्मारक पर देवनागरी भाषा में राम लिखा हुआ है। कहा जाता है कि गांधी जी को जब गोली लगी थी तब उनके मुख से हे राम निकला था। ऐसा जवाहरलाल नेहरू जी ने रेडियो के माध्यम से देश को बताया था। महात्मा गांधी जी का जीवन बहुत ही सीधा और सरल था। उन्होंने अहिंसा व विश्वास में उनका मानना था। अगर कोई गाल पर एक चाटा लगा दे तो आगे दूसरा गाल भी कर दे, जिसे मारने वाला श्रम से मारे जाए और आपसे माफ़ी मांगे। अहिंसा परमो धर्म गांधी जी का मानना था, अगर किसी समस्या का हल निकलना है तो उसे ठंडे दिमाग से बिना क्रोध किए निकालने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आप अपने गुस्से किसी समस्या का हल निकालेंगे तो आपसे ज़्यादा उस समस्या फंसते चले जाएँगे। गांधी जी ने स्वतंत्रता की लड़ाई में बिना किसी अस्त्र शस्त्र के जीत दिखाई थी। अपनी बेइज्जती होने के बाद भी गुस्से में गलत कदम नहीं उठाया था। उन्होंने अपने शिष्यों को भी ऐसी सलाह दी थी जिससे उनका जीवन सफल हो जाए। दोस्तों, गांधी जी के जितने भी आंदोलन थे वे सब के सब बिना किसी हिंसा, बिना किसी शोर शराबे के चलाए गए थे। वह महात्मा गांधी के द्वारा कुछ नारे जो कि बहुत चर्चित नारे थे, उनका, उनकी बात करूँगा। सबसे पहला नारा, करो या मरो। दूसरा, अहिंसा परमो धर्मा। तीसरा, आंदोलन के हिंसक होने से बचाने के लिए मैं हर एक अपमान, जतनपूर्ण बहिष्कार, यहाँ तक कि मौत भी सहने को तैयार हूँ। और तीसरा जो कि बहुत चर्चित है, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो और बुरा मत कहो। ये तो शायद सभी ने सुनी रखा होगा। तो दोस्तों, आपको महात्मा गांधी का जीवन परिचय कैसा लगा? आप अपने लाइक कम में बताएँ, कमेंट करके बताएँ तथा अपने दोस्तों के साथ यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आने वाले दो अक्टूबर को प्लास्टिक का त्याग करें। धन्यवाद।